हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज जो है दिन है मंडे का, और मंडे को ना मैं नहा धो कर चुकी थी बारह एक बजे के आसपास। तो उसी टाइम ना थोड़ी सी धूप निकली तो मुझे ऐसा लगा कि थोड़ी देर धूप में बैठना ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पर धूप में खड़ी हो गई थी थोड़ी देर के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा लग रहा था। और मैं साथ में अपने पौधों को भी देखती जा रही थी, क्योंकि ना पौधे कुछ मुरझा जाते हैं, कभी कुछ वो हो जाते हैं, तो बीच बीच में मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये पौधों को करना ना, क्योंकि ये जितने भी सारे पौधे जो लगाए हैं ना वो सब मेरे ही हाथ के हैं। और जब अपने हाथ से कोई चीज़ करो ना तो बहुत अच्छा लगता है इस तरह से पौधे लगाना। और ये सब मेरे हाथ के हैं, छोटे-छोटे कप में लगाना मुझे शौक़ है थोड़ा सा ना इस तरह से पौधों को लगाना, मनी प्लांट्स वगैरह ये सब मेरे हाथ के हैं। देखो कितने अच्छे जा रहे हैं और सारे मतलब अच्छे जा रहे हैं अभी तक ना, मतलब कोई ख़राबी नहीं हुई। ये स्नेक प्लांट है और मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये केक में ना एक डॉल निकली थी तो इसको मैंने इसी में पौधे के उसमें लगा दी। और मैं ये दिखा रही थी, मैं अपने स्टोन आर्ट, मतलब ये सब मुझे शौक़ है तो करती रहती हूँ, तो वो लगा देती हूँ। मैं स्टोन आर्ट किया था मैंने तो वो भी इसमें रख दिया। ये एक और रखा है स्टोन आर्ट। तो मैं अपने पौधे दिखा रही थी कि देखो मेरे पौधे कैसे लग रहे हैं। काफ़ी सारे पौधे हैं, अगर इनको एक जगह इकट्ठा किया जाए ना तो काफ़ी सारे पौधे हो जाते हैं ये, और सब मेरे हाथ के लगे हुए हैं, मतलब कोई भी ऐसा नहीं है कि किसी और ने लगाए हों, ये मेरे हाथ के ही लगाए हुए पौधे हैं। और ये इसमें ना ग्लो की बेल लगी हुई है, बहुत अच्छा लगता है जब मैं यहाँ पर बैठती हूँ, मतलब खड़ी होती हूँ थोड़ी देर के लिए, या बैठना होता है तो बैठ जाती हूँ। और मैं अब सीधे मिल रही हूँ आपको शाम के टाइम। तो आज मैं बनाने वाली हूँ गुलाब जामुन। गुलाब जामुन के लिए मैंने अपने husband से कहा था कि मुझे मावा ला कर दे देना, तो वो लेकर आए थे, आधा किलो के करीब मावा लेकर आए थे। और मैं यहाँ पर आधा किलो का आधा ले रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत कम ही बनाने थे। तो इसमें मैं चार चम्मच के करीब मैदा डालूंगी क्योंकि मुझे एक पाव का ना पूरा परफेक्टली अंदाज़ है। तो मैं चार चम्मच के करीब इसमें मावा डाल, सॉरी मैदा डालूंगी और उसके बाद इसमें दो चम्मच सूजी ऐड करूँगी। सूजी और एक बेकिंग सोडा, उन सबको मिला करके अच्छे से मिक्स करके ऐसे बना, नॉर्मली तरीके से ऐसे बनाती हूँ। बाकी आप कैसे बनाते हो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं तो इस तरह से बनाती हूँ, मैदा और थोड़ी सी सूजी मिक्स करके। फिर इसको एक आटे की तरह मैश कर लेंगे, इतना मैश करेंगे कि ये एकदम स्मूथली बन जाए। और इसमें मैं स्किप हो गई मेरे से वीडियो, वो नहीं बना पाई मैं। तो इसमें मैंने बेकिंग सोडा भी थोड़ा सा ऐड किया हुआ था, तो आप जब बनाएं तो ज़रूर डालिएगा क्योंकि उससे थोड़े से ना सॉफ्ट और फूले फूले बन जाते हैं, जस्ट डबल हो जाते हैं, जितना आप बनाते हो उसके डबल हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं इनको अच्छे से मैश कर लूँगी, बहुत अच्छे से। जब तक मैश करूँगी जब तक स्मूथली स्मूथ ना बन जाए। और कभी-कभी ना मीठा खाने का मन करता है, तो मेरे बच्चे ना मतलब गुलाब जामुन को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना यही बनाए जाएं। और ये एक ऐसी चीज़ है जो जल्दी बन भी जाती है, इतना टाइम वेस्ट नहीं होता है इसमें। और ये देखो इस तरह से डो तैयार करना है, बहुत सॉफ्ट हैंड से चलना है, मतलब हार्ड, ज़्यादा हार्ड हाथों को नहीं चलाना है। इस तरह से मैं अपने डो बना लूँगी और इसके छोटी-छोटी बॉल्स बनाकर रेडी कर लूँगी सारी। हल्के हाथों से बनानी है, मतलब टाइट हाथों से, जैसे हम पूड़ी की लोई बनाते हैं, वैसे नहीं बनाएँगे, हम हल्के हाथों से इनको बनाएँगे एकदम। और इसी तरह से मैं सारी बॉल्स बना लूँगी। और आजकल ना ठंड इतनी ज़्यादा बढ़, बढ़ती जा रही है, जैसे फरवरी आ गई है उस हिसाब से ठंड कम नहीं हो रही है और बढ़ गई है, बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है। तो बारिश के मौसम में गुलाब जामुन गरम गरम हो तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इसी सारी बॉल्स मैंने कट कर लिए थे चाकू से ना, बराबर बराबर पीस में कट करके और सारी बॉल्स मैं बना रही हूँ। और बॉल्स मैंने सारी रेडी कर ली हैं। अब जिसमें आप बनाना चाहो, मैं तो घी में बनाऊँगी क्योंकि मुझे ऑयल की मतलब अलग सी स्मेल आती है, तो इसलिए मैं यहाँ पर घी में ही बनाऊँगी। और थोड़ा सा घी में ही मैं सारे फ्राई कर लूँगी क्योंकि मुझे और फिर ये वाला घी ना यूज़ नहीं हो पाता जब आप इसमें फ्राई कर लेते हो। तो फ्राई करने के बाद ना जब रोटियों पे लगाओ ना तो बहुत अजीब सी स्मेल आती है। आप पराठे तो सेक सकते हो इस घी के, लेकिन रोटियों पर जब लगाओगे ना तो बिल्कुल अजीब सी स्मेल आती है, अजीब सी वो लगती है। तो इधर ये मेरी सारी बॉल्स बन मतलब गुलाब जामुन की बॉल्स बनकर रेडी हैं। तो अब इनको मैं फ्राई कर लूँगी, चार चार पाँच पाँच करके ही फ्राई करूँगी क्योंकि ज़्यादा घी मैंने इसीलिए ही नहीं लिया क्योंकि स्मेल आने लगती है अजीब सी। पराठे के साथ यूज़ हो जाता है ये घी, लेकिन रोटी के साथ ये यूज़ नहीं होता है। तो यहाँ पर चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चाशनी में आ, मैं एक कटोरी चीनी तो दो कटोरी पानी, इस तरह से मैं बनाती हूँ। या फिर अगर आप दो कटोरी चीनी ले रहे हो तो तीन कटोरी पानी, मतलब एक कटोरी एक्स्ट्रा रखना है पानी में। और 10 से 15 मिनट कर 10 से 15 मिनट तक इसको बॉईल करना है। तो इस तरह से मैं चाशनी बनाती हूँ। और जब ये गुलाब जामुन फ्राई करेंगे ना तो फ्राई करते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जैसे हमें जल्दी नहीं करनी है, थोड़ी देर इनको ऐसे ही छोड़ देंगे फ्राई होने के लिए। जब थोड़ा सा ब्राउनिश हो जाए तब इनको चम्मच लगाएँगे, क्योंकि चम्मच लगाते ही ना ये फट जाएँगे तो बेकार हो जाएँगे। तो इसलिए जब फ्राई करेंगे, फ्राई करते टाइम चम्मच ना लगे इनमें, थोड़ा थोड़ी देर ब्राउन होने का वेट करेंगे और हल्के हल्के हाथों हल्के हल्के हाथों से इस तरह से इनके ऊपर घी गिराते रहेंगे जब तक जब तक ये ब्राउन ना हो। तो ब्राउन होने के बाद ही इनको चम्मच लगाएंगे, फिर ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाते हैं, आराम से हो जाते हैं, कोई।
और सारे फ्राई करके मैंने गरम गरम ही चाशनी में डाला, हल्की सी गरम चाशनी में ही डाले जाते हैं। और मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ कि देखो कितने सॉफ्ट बने हैं, आराम से बन जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती इनको बनाना, बहुत आसान है। और ये मतलब मैं अक्सर करके जल्दी जल्दी बनाती रहती हूँ क्योंकि बच्चों को बहुत पसंद है ये, और कोई इसमें नुकसान वाली कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होती। देखो अंदर तक रस जा चुका है और बन चुके हैं ये, तो आप भी ट्राई कर सकते हैं इस तरह। तो यहाँ पर मैंने अपने husband को दिया और पूछा कि कैसे बने हैं, तो इनके expression देख के पता चल रहा होगा कि आपको कैसे बने हैं, क्योंकि ना यहाँ पर म्यूज़िक चला रखा था इन्होंने, मैंने ध्यान नहीं दिया और मैं इनसे पूछ रही थी, तो कोई बात कर रही थी तो ये हंसने लगे, तो <laughs> मुझे भी हंसी आने लग गई थी। तो चलो इस वीडियो का करते हैं यहीं पर एंड, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। और हाँ, यहाँ पर ये कह रहे थे कि मैं, मेरी दाढ़ी सफ़ेद हो गई, मैं बुढ़ा हो गया। <laughs>